दूर्सा वेबिनार अब शुरू होने वारा जिसे पिदार मन्जबी कुछी देर में सम्भोधित करेंगे नमस्कार आप सभी का बजेट से जुड़े इस महत्वपों वेबिनार में रदय से स्वागत करता हूं पिछले आठ नव वर्षों की तरह इस बार भी बजेट में क्रिशी को बहुत अधिक महत्वप दिया गया है पिछले कुछ वर्षों से बजेट के अगले दिन के अख़बारों को देखेंगे तो आप पाएंगे कि हर बजेट को गाउं, गरीब और किसान का बजेट कहा गया है 2014 में क्रिशी बजेट 25,000 करोड रुपे से भी कम था हमारे आने से पहले 25,000 करोड आज देश का क्रिशी बजेट बढ़कर एक लाग 25,000 करोड रुपे से भी जादा हो गया है साथियों आजहादी के बाद लंबे समय तक हमारा क्रिशी खेत्र अभाव के दबाव में रहा हम अपनी खाद्य सुरुक्षा के लिए दुनिया पर निर्वर थे लेकिन हमारे किसानों ने हमें ना सिर्फ आत्मनिर्वर बनाया बलकि आज उनकी वज़े से हम निर्यात करने में भी सक्षम हो गए है आज भारत कई तरह के क्रिसी उत्पादों को निर्यात कर रहा है हमने गरेलू और अंतराष्ट्य बजारों तक किसानों की पहुँच को आसान बनाया है लेकिन हमें ये भी ध्यान रखना है कि बाद चाहे आत्मन निर्भरता की हो या निर्यात की हमारा लक्ष सिर्फ चावल गेहु तक ही सिमित नहीं रहना चाहिए उधान के लिए इकिस बाइस में दलहन के आयात पर सत्रा हजार करोण रुपे खर्च करने पड़े बैल्यू एडेड फूड प्रोड़क्स के आयात पर पचीस हजार करोण रुपे खर्च हुए इसी तरह इकिस बाइस में खाद्य तेलों के आयात पर डेड़ लाग करोण रुपया खर्च हुए सिर्फ इतनी ही चीजों के आयात पर करीब दो लाग करोण रुपया खर्च हो गए मतलब इतना पैसा देश के बहार चला गया ये पैसा हमारे किसानों के पांस पहुंच सकता है अगर हम इन करसी उत्पादों के खेतर में भी आत्म निर्भर बन जाएंगे पिछले कुछ वर्षों से लगातार बजेट में इन सेक्टर्स को आगे बढ़ाने वाले फैसले किये जा रहे हमने MSP में बढ़ोतरी की दलहन उत्पादन को बढ़ावा दिया फूर्ट प्रोसेसिंग करने वाले फूर्ट पार्कों की संख्या बढ़ाई गई साथ ही खाद्य तेल के मामले में पूरी तरह आत्म निर्भर होने के लिए मीशन मोड में काम चल रहा है साथियो जब तक हम एगरिकल्टर सेक्टर से जुड़ी चुनोत्यों को दूर नहीं कर लेते संपूर्ण विकास का लक्ष हासिल नहीं हो सकता आज भारत के कई सेक्टर से तेजी से आगे बढ़ रहे हैं हमारे उरजावान युवा बढ़ चड़ करके उसमें हिस्सा भी ले रहे हैं लेकिन एगरिकल्टर में उनकी भागिदारी कम है जबकी वो भी इसके महतोव और इसमें आगे बढ़ने के संभावनाओं के बारे में जानते हैं प्राइवेट इनोवेशन और इन्वेस्टमेंट इस सेक्टर से दुरी बनाये हुए हैं इस खाली जगर को भरने के लिए इस साल के बजेट में कई तरह के एलान किये गए हैं उधान के लिए एग्रिकल्चर सेक्टर में ओपन सोर्स बेज प्रेटफर्म को बढ़ावा हमने डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्रक्टर को ओपन सोर्स प्रेटफर्म की तरह सामने रखा हैं यह बिलकुल उसी तरह हैं जैसे यूपी आई का ओपन प्रेटफर्म जिसके जरिये आज डिजिटल ट्रांजेक्शन हो रहा है आज जैसे डिजिटल ट्रांजेक्शन में क्रांती हो रही हैं उसी तरह एग्री टेक डोमेन में भी इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन की अपार संभावना बन रही है इसमें संभावना है लोजिस्टिक्स को बहतर बनाने की इसमें अवसर है बड़े बाजार तक पहुँच को आसान बनाने का इसमें मोका है टेकनलोजी के जरिये ड्रीप इरिगेशन को बढ़ावा देने का साथ ही सही सला सही व्यक्ति तक समय से पहुँचाने की दिशा में हमारे उमा काम कर सकते हैं जिस तरह से मेडिकल सेक्टर में लेप काम करते हैं उसी तरह से नीजी स्वाइल टेस्टिंग लेप स्थाफित किये जा सकते हैं हमारे उवा अपने इनोवेशन से सरकार और किसान के बीच सुचना के सेतू बन सकते हैं वो ये बता सकते हैं कि कौन सी फसल ज्यादा मुनाफ़ा दे सकती हैं वो फसल के बारे में अनुमान लगाने के लिए ड्रोन का इस्तेमाल कर सकते हैं वो पॉलिसी मेकिंग में मदद कर सकते हैं युवा अपने इनोवेशन से किसी जगर पर मौसम में आ रहे बढ़लाओं की रियल टाइम इन्फरमेशन भी उपलबद करा सकते हैं यानि हमारे युवाओं के लिए इस सेक्टर में करने के लिए बहुत कुछ है इसमें सक्रिय भागीदारी करके वो किसानों की मदद करेंगे साथी उन्हें भी आगे बढ़ाने का आउसर मिलेगा साथियों इस बार के बजेट में एक और महतोपुर गोशना हुई है एग्री टैक स्टार्ट अप्स के लिए एक्सलेरेटर फंड की ववस्ता की गई है इसलिए हम सिर्फ डिजिटल इंफ्रसेक्टर का निर्मानी नहीं कर रहे हैं बलकि हम आपके लिए फंडिंग एवन्यूस भी तैयार कर रहे हैं तो अब हमारे युआ एंट्रपरनर्स की बारी है वो उत्सा से आगे बढ़े और लक्ष हासिल करके दिखाएं हमें ये भी ध्यान में रखना होगा कि नव वर्स पहले देश में एगरी स्टार्ट अप नव के बराबर थे लेकिन आज ये तीन हजार से भी ज़्यादा है फिर भी हमें और तेज रप्तार से आगे बढ़ना होगा साथियों आप सब जानते हैं कि भारत की पहल पर इस साल को हो इंटरनेशनल येर ओफ मिलेट्स गोशित किया गया है मिलेट्स को अंतरश्ट्य पहचान मिलने का मतलब है कि हमारे छोटे किसानों के लिए ग्लोबल मार्केट तैयार हो मोटे अनाज को अब देश ने इस बजेट में स्री अन्न की पहचान दी है आज जिस तरह स्री अन्न को प्रमोट किया जा रहा है उससे हमारे छोटे किसानों को बहुत फायदा होगा इस ख्षेत्र में ऐसे स्टार्ट अप के ग्रोथ की संभावना भी बड़ी है जो ग्लोबल मार्केट तक किसानों के पहुँच को आसान बनाए साथियों भारत के सहकारिता सक्टर में एक नया रिवल्यूशन हो रहा है अभी तक ये देश के कुछ एक राज्यों और कुछ एक शेत्रों तक ही सिमित रहा है लेकिन अब इसका विस्तार पूरे देश में किया जा रहा है इस बार के बजेट में कोपरेटिव सेक्टर को टैक्स समंदी रहाते दी गई है और अब तो हमने कोपरेटिव मंत्रालाई ही अलग बना दिया है अब आगे मैनुफेक्टिरिंग करने वाली नई सहकारी समित्यों को कम टैक्स रेट का फाइदा मिलेगा सहकारी समित्यों द्वारा तीन करोड रुपिय तक की नगद निकासी पर टीडियस नहीं लगेगा कोपरेटिव सेक्टर के मन में हमेशा से एक भाव रहा है कि बाकी कमपनियों की तुन्ना में उनके साथ बेदभाव किया जाता है इस बजेट में इस अन्याय को भी खत्म किया गया है एक महत्पपोन फैसले के तहट शूगर कोपरेटिव द्वारा 16-17 के पहले किये गए पेमेंट पर टैक्स शुक दी गई है इससे शूगर कोपरेटिव को 10,000 करोड का फाइदा होगा साथियों, जिन छेत्रों में सहकारी संस्ताय पहले से नहीं है वहाँ डेरी और फिसरीज से जुड़ी सहकारी संस्तायों से छोटे किसानों को भौट लाभ होगा विशेशकर फिसरीज में हमारे किसानों के लिए कई बड़ी संभावनाय मौजूद है पिछले आठ नव वर्षों में देश में मत्से उत्पादन करीब सत्तर लाग मेट्रेक्टन बढ़ा है 2014 के पहले इतना ही उत्पादन बढ़ाने के मैं करीब करीब 30 साल लग गए थे 3 दसक इस बजेट में PM मत्स संपदा योजना के तहट 6000 करोड की लागत से एक नए सब कंपोनेंट की गोशना की गई है इससे फिसरीज वेल्यू चेन के साथ साथ मार्केट को बढ़ावा बिलेगा इससे मच्छवारों और छोटे उद्यूमियों के लिए नए अवसर बनेंगे साथियों हम प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने और केमिकल आधारित खेती को कम करने के दिशा में भी तेजी से काम कर रहे हैं पी एम प्रणाम योजना और गोबर्धन योजना से इस दिशा में बड़ी मदद मिलेगी मैं आशा करता हूं हम सब एक टीम के रूप इन सभी विश्वयों को आगे बढ़ाएंगे मैं फिर एक बार आज के एक वेबिनार के लिए आपको शुबकामनाई देता हूं मुझे विश्वास है कि आप सब स्टेकोल्डर्स मिल करके इस बजेट का अधिक्तम लाब अधिक्तम लोगों को जल्दी से जल्दी कैसे मिले बजेट में किये गए प्रावधानों और आपकी शक्ति आपका संकल पर जुड़ जाएं तो मुझे पक्का विश्वास है कि हम जिन उचाईयों को क्रिशी क्षेत्र को ले जाना चाहते हैं मत से उद्ध्योग को ले जाना चाहते हैं हम जुरू ले पाएंगे आप बहुत गहराई से चिंतन कीजिए मौलिक विचारों का योगदान दीजिए रोडमेप बनाईए और मुझे पक्का विश्वास है ये वेबिनार एक साल के लिए पूरा रोडमेप तैयार करने में सफल होगा बहुत बहुत सुब कामना है बहुत बहुत धन्यवाद झाल